जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही channel NIOS online hub में। दोस्तों, यहाँ पर फाइनली जो है पटना के जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा लेटर जारी कर दिया गया है और यहाँ पर दोस्तों हम लोग दो लेटर के बारे में चर्चा करेंगे। एक पटना से आ रही है और एक जो है खगड़िया से आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर ये वीडियो आपके बहुत ही खास होने वाली है कि, कि यहाँ पर कब काउंसलिंग होगा कब नहीं होगा, सारा ए टू जेड जो है आपको बताया जाएगा इस वीडियो में, जो कि पटना से हैं। इस वीडियो को आप अंत तक देखिए और जो दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप किस नियोजन इकाई और किस जिला में डाले हैं, ताकि दोस्तों कोई भी अपडेट आए सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से मिल पाइए। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another.
तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, ये दूसरा लेटर है जो कि जिला शिक्षा पदाधिकारी के खगड़िया के तरफ से जारी किया गया है और इसमें जो है फर्जी अभ्यर्थियों को इसमें इस बहाली में शामिल नहीं किया जाए, उसको लेकर एक कमेटी जो है गठित किया गया है, जो कि इस वीडियो में दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए जो पटना से जारी हुआ है ये लेटर प्रेषक नीरज कुमार, जिला शिक्षा पदाधिकारी पटना, सेवा में प्रखंड विकास पदाधिकारी सदस्य सचिव प्रखंड Shikshak niyojan पंचायत सचिव सह सचिव पंचायत Shikshak niyojan पटना। और यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए लिखा है विषय प्रारंभिक Shikshak niyojan 19-20 के अंतर्गत प्रक्रिया के संबंध में। और यहाँ पर लिखा है महाशय उपयुक्त विषय विभागीय अधिसूचना 593 दिनांक तेईस छः दो हज़ार इक्कीस के आलोक में शिक्षक नियुक्ति 19-20 की प्रक्रिया के अंतर्गत प्रखंड शिक्षक नियोजन इकाई का जिला स्तर सात सात दो हज़ार इक्कीस एवं पंचायत शिक्षक नियोजन प्रखंड स्तर पर बाईस बारह सात दो हज़ार उन्नीस को काउंसलिंग की तिथि जो है निर्धारित की गई है। अंकीय है कि काउंसलिंग के पूर्व हदो स्तरीय द्वारा मेधा सूची का अनुमोदक एनआईसी के एनआईसी के पटना के यानी एनआईसी के जो वेबसाइट है उस पर जो है प्रकाशित किया जाएगा और ऐसी स्थिति में निम्न किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए निर्देश दिया गया है प्रखंड शिक्षक नियोजन के अंतर्गत जिस विषय में दिव्यांग का दिनांक ग्यारह छः दो हज़ार इक्कीस से पच्चीस छः दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन प्राप्त नहीं हुए नहीं है, उस विषय का अंतिम मेधा सूची अट्ठाईस छः दो हज़ार इक्कीस तक संबंधित प्रखंड विकास पदाधिकारी सह सदस्य सचिव द्वारा हदो हस्तारी से अनुमोदक हेतु अंतिम मेधा सूची उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। दूसरा जो यहाँ पर दिया गया है निर्देश, पंचायत शिक्षक नियोजन इकाई के अंतर्गत जिस नियोजन इकाई में दिव्यांग का आवेदन 11 से 6 से 11 से लेकर 25 तक आवेदन प्राप्त नहीं है, उस नियोजन इकाई का अंतिम सूची 28 तक संबंधित सचिव सह सदस्य सचिव द्वारा हदो के अनुमोदक हेतु मेधा सूची उपलब्ध कराना सुनिश्चित करेंगे। दिनांक अट्ठाईस छः दो हज़ार इक्कीस तक अंतिम सूची उपलब्ध नहीं कराने जाने की स्थिति में काउंसलिंग हेतु निर्धारित तिथि के पूर्व हदो हस्तारी द्वारा अनुमोदक की कार्रवाई एवं अंतिम मेधा सूची एनआईसी के वेबसाइट या एनआईसी पटना के वेबसाइट पर प्रकाशित नहीं होने के लिए संबंधित नियोजन इकाई के सचिव पूर्व रूप से जवाब देवी, देगी, देवी होगी मतलब देगी होगी। यानी दोस्तों आप लोग को बहुत सारा आप लोग का कमेंट आ रहा है कि सर हम लोग को कैसे पता चलेगा कि इस नियोजन इकाई में दिव्यांग का आवेदन पड़ा है तो नहीं पड़ा है। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर जो भी अपडेट आ रही है आपके साथ जो है साझा किया जा रहा है। और देख लीजिए यहाँ पर लिखा है जिला शिक्षा पदाधिकारी पटना विश्वास जन। तो दोस्तों ये जो है 25 तारीख को ये लेटर जो है जारी हुआ है, जो कि आज जो है आपको देखने को मिल रहा है। तो जो भी आप करंट अपडेट आए आपको उपलब्ध कराया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए दो, दूसरा लेटर है जो कि खगड़िया से जारी हुआ है, जो कि यहाँ पर आपको देखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी खगड़िया, यहाँ पर देख लीजिए कार्यालय आदेश और लिखा है प्रारंभिक शिक्षक उन्नीस में पारदर्शिता यानी जो फर्जीवाड़ा हो रहा है उसको रोकने के लिए जो ये लेटर जो है जारी किया गया है। पारदर्शिता बरतने के लिए उद्देश्य से जिले के विभिन्न नियोजन इकाई यथा नगर, प्रखंड, पंचायत नियोजन इकाई से प्राप्त अंतिम मेधा सूची का जिला स्तर पर अनुमोदक हेतु जिला कार्यालय पदाधिकारी स्थापना खगड़िया की अध्यक्षता में बीटेड, सीटेड, एसटेड की जांच हेतु एक कमेटी का गठन किया गया है। यानी जो भी बीटेड, सीटेड और एस्टेड पास हैं और इस बहाली में भाग ले रहे हैं उसको लेकर खगड़िया के जिला शिक्षा पदाधिकारी की तरफ से कार्यालय आदेश दिया गया है, जिसमें एक कमेटी का गठन किया गया है। इसमें लिखा हुआ है कमेटी टीम को सहायता हेतु निम्नलिखित कर्मी का प्रतिनियोजन किया जाता है और इसमें जो है निम्नलिखित जो है प्रतिनियोजन का जो है किया गया है। आगे यहाँ पर कहना है कि यह प्रतिनियोजन मात्र शिक्षक नियोजन पूर्ण पूर्ण तक लागू रहेगा, यानी जो भी ये प्रतिनियोजन का जो किया गया है यहाँ पर, तो ये जो है नियोजन पूर्ण तक लागू रहेगा। नियोजन की प्रक्रिया समाप्त होने पर यह प्रतिनियोजन जो है स्वतः समाप्त मानी जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए शिक्षक और पद का नाम दिया गया है श्री जोहार कुमार सहायक शिक्षक, श्री राकेश गांधी सहायक शिक्षक, श्री दीपक कुमार सहायक शिक्षक, श्री इंदर कुमार सहायक शिक्षक। तो इस तरह का नाम जो है दिया गया है, जो कि सात टीचर का नाम दिया गया है और उसका पद नाम भी दिया गया है। विद्यालय का नाम देख लीजिए, मध्य विद्यालय अमनी मानसी प्रोजेक्ट बालिका इंटर विद्यालय डुमरिया बुज़ुर्ग परतला उच्च विद्यालय। तो इस तरह से खगड़िया कि जितने भी वहाँ जो है इस तरह का एक जाँच कमेटी जो है बनाया गया है। और दोस्तों जैसे जैसे अपडेट आ रहा है Bihar Shikshak niyojan से संबंधित आपको दिया जा रहा है, तो आपसे अनुरोध रहेगी दोस्तों, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऑन नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों कोई भी Bihar Shikshak niyojan से संबंधित पल पल का न्यूज आए सबसे पहले आपको मिल पाए और उस वीडियो का आप जो है लाभ उठा पाए। तो दोस्तों काउंसलिंग के लिए जितने भी डॉक्यूमेंट्स है आप रेडी कर लीजिए, क्योंकि इस तरह से जो है हर एक जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा लेटर जारी हो रहा है और जो भी लेटर आ रहा है आपके समक्ष लाने का मैं प्रयास कर रहा हूं। तो दोस्तों I hope video आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और ऐसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए इस चैनल पर बने रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।